वो 101 इंसान मारना चाहता था लोग बोले उस तरफ मत जाईए वो आदमी जंगली है तब गौतम बोले अगर मैं नहीं जाओंगा तो कौन जाएगा वो बोला बकवास तुम जरूर पागल हो तब गौतम बोले तुम उस शहर जाओ जहांके 100 लोग तुम मार चुके हो तो एक आदमी था उसका असली नाम हम भूल चुके हैं लोगों ने उसे अंगुली माल नाम दिया था उसके साथ कुछ हुआ था उसे लगा समाज उसके साथ अन्याए कर रहा है तो वो क्रोधी बन गया जब आप युवा होते हैं तब लगता है कि आपके साथ सब गलत हो रहे हैं तो वो समाज से बहुत नाराज हो गया और उसने एक शपत ली वो शहर जहां उसके साथ हन्याए हुआ था वहां के 101 लोगों को मारने की शपत कि वो 101 लोगों को मारेगा और उनका एक अंगूठा काट कर अपने गले में माला की तरह पहनेगा उंगलियों या अंगूठों की माला तो वो ऐसा करने लगा और लोग वहां जाने से डरने लगे वो रहता तो जंगल में था पर और और भी कई जगाओं तक पहुँचने का वही रास्ता था लोग मारे गए कुछ सालों में उसने 100 लोग मार डाले अपनी वासना मिटाने के लिए और वो एक और मारना चाहता था तो एक दिन गौतम बुद्ध उस नगर में गए तब तक वो उंगलियों की एक माला बहन चुका था लोग उसे अंगली माल कहते थे यानि जो उंगलियों की माला बहनता था अपनी शपत पूरी करने के लिए उसे बस एक और उंगली चाहिए थे गौतम बुद्ध उसी रास्ते से जाने वाले थे लोग बोले उस तरफ मत चाहिए वो आदमी जंगली है वो इंसान नहीं है उसे आप शिक्षा दे कर ध्यान में नहीं बना सकते मत चाहिए क्योंकि वो सिर्फ एक और जान लेना चाहता था हम आपको नहीं खोना चाहते तब गौतम बोले अगर मैं नहीं जाओंगा तो कौन जाएगा और उसे त्रिप्ती नहीं मिलेगी उसे बस एक और उंगली चाहिए मैं नहीं जाओंगा तो कौन जाएगा मुझे जाने दो तो वे चल पड़े अंगुली माल एक चटान पर बैठा था उसे एक साधू चुपचा पाते हुए दिखाई दिया अंगुली माल मशूर था और वो खुश था लोगों का डरना उसे पसंद था उसका नाम सुनते ही लोग कापते थे उसे मज़ा आने लगा था तो वो चटान पर बैठे बैठे उंची आवाज में बोला मैं यहाँ बैठा हूँ और यही तुम्हारा अंत है गोतम उसकी ओर देखकर चहरे पर मुस्कान लिए चुपचाप चलते रहे उसे बुरा लगा आम तोर पर उसे देखकर या उसकी आवाज सुनकर लोग अपनी जान बचाने के लिए भागते थे उसे यही पसंद था पर ये वेक्ती बस चले जा रहा था जो उसे पसंद नहीं आया वो चटान से कूद कर गोतम के सामने आकर खड़ा हो गया उसने पूछा तुम हो कौन? और क्या तुम जानते हो? मैं कौन हूँ? उसने अपने माला की उंगलियां दिखाई ओ और तुम मेरे बारे में जानते हो? गोतम बोले मैंने आपके बारे में बहुत कुछ सुना है तो क्या करें? वे चलते रहे तुम जा कहां रहे हो? मैं बात कर रहा हूँ और तुम चले जा रहे हो गोतम बोले मैंने बहुत पहले ही जाना बंद कर दिया था मेरी कहीं जाने की कोशिश बहुत पहले ही बंदो चुकी है मैं पहुँच चुका हूँ लेकिन आप कहीं जाने की कोशिश कर रहे हैं ताब अंगुली माल हस पड़ा वो बोला बकवास तुम जरूर एक पागल आदमी हो मैं यहीं खड़ा हूँ और तुम कहते हो मैं जा रहा हूँ तुम जा रहे हो और कहते हो रुक चुके हो तुम्हें हुआ क्या है गौतम बोले नहीं नहीं मैं बहुत पहले ही पहुच चुका हूँ मैं कहीं नहीं जा रहा लेकिन आप कहीं जाने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन आपको तरीका नहीं पता, आपको मेरी उंगली चाहिए, या मेरी गर्दन, मेरे सिर को पेंडिन्ट बना कर लटका लीजिए, उंगलिया तो हैं, अब मेरा सिर लटका लीजिए, यहार में अच्छा पेंडिन्ट होगा, क्योंकि मुझे मन्जिल मिल गई है, अब मेरे शरीर से, यहां होने से, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप जो चाहें कर सकते हैं, देखिए, हत्या करने में मज़ा तभी आता है, जब कोई डर जाए, और मरना न चाहें, जब कोई मरना चाहें, उसे परवाह ना हो, तो उसे मारने का क्या फाइदा? और ऐसा लग रहा था, कि इसे मार कर भी, 101 लोगों की मारने की वासना पूरी नहीं होगे, क्योंकि इसे मार कर खुशी नहीं मिलेगी. फिर वो बोला, मुझे बताओ, ये क्या है? तुम चल रहे हो, पर कहते हो, रुख चुके हो. मैं खड़ा हूँ और तुम कहते हो, मैं चल रहा हूँ. आप अपने तरीके से त्रिप्ति खोज रहे हैं. 101. मैं तरुप्त हो चुका हूँ. यही बड़ा फर्क है. आप मेरी जान ले सकते हैं. अगर आपको लगता है कि आप तरुप्त हो जाएंगे, तो क्योंकि लोगों को तरुप्त करना ही मेरा काम है. अगर यह इतनी आसानी से बिना शिक्षा के मेरा गला काट कर हो जाए, बस काट दीजे. समसे क्या है? तब अंगुली माल उनके स्टार्स शिष्ष बन गया. फिर गौतम बोले, आप उस शहर में जाओ, जहांके सौ लोग आप मार चुके हो. एक छोटे से शहर के सौ लोग, यानि उसने लगबग हर परिवार के किसी व्यक्ति को मार डाला था. तो गौतम ने उसे साधू बना दिया. गौतम के साधूँ को बिक्खो कहते थे. बिक्खो यानि भिकारिये. तो उन्हों ने उसे पीले कपड़े और एक भी काकटो रा दिया. वे बोलें, जाओ, शहर में भुजन रूटो. तो अंगुली माल शहर में गया. एक साधू के रूप में. लोग उसे देखकर डर गये. वे नहीं जानते थे कि वो यहां क्यूं आया है. वे सब जाकर अपनी छटों पर खड़े हो गये, क्यूंकि वे उससे डर रहे थे. फिर जब उन्होंने देखा कि वो बदल गया है, और अब भैंकर आदमी नहीं रहा, तो वे पत्थर भैंकने लगे है. क्यूंकि हर परिवार के लोगों को उसने मारा था. तो वो चलता रहा, उसे पत्थर लगते रहे और खून बहता रहा, जब पत्थर बाजी कुछ जादा हो गई. तब गौतम आये और लोगों को रुकने के लिए कहा, और बोले, ये वो आदमी नहीं है, ये आदमी मेरा हिस्सा है, तुम मुझ पर पत्थर भैंक रहे हूँ, रुक जाओ. इसे मारने का कोई मतलब नहीं है, क्यूंकि इसे बहुत मुश्किल तरीके से हैसास हुआ है, अब इसे मार कर बरबाद मत कीजिए. तब अंगुली माल, जैसे कि मैंने कहा, एक स्टार शिष्ष बन गए, और पूरे देश में बुद्ध के जीने के तरीके और उनका ज्ञान पहलाने लगे. तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कैसी त्रिप्ती चाहते हैं. आपको लगा था कि शिक्षा से त्रिप्ती मिलेगी. जैसे ही आप शिक्षित हुए, आपको लगा आप मूर्ख हैं. नौकरी ना हो तो शिक्षा का क्या फाइदा? आपको नौकरी मिली, आप बहुत खुश हुए. फिर कुछ समय बाद आपको लगा आप मूर्ख हैं इस पैसे का मैं क्या करूँगा अगर मुझे मेरे सपनों की स्त्री या पुरुष न मिले तो वो भी हुआ कुछ समय बाद आपको लगा आप मूर्ख हैं ये चलता रहता है इच्छा याने विस्तार की चाहात यही आपकी इच्छा हैं अगर आप विस्तार करने के भौतिक तरीके चुनेंगे तो आप यहां तक या हैं तक या यहां तक जा सकते हैं पर इच्छा बनी रहेगी अगर मैं आपको धर्ती का राजा बना दूँ तो आप दूसरे ग्रहों को देखेंगे अगर मैं आपको सौर मंडल देदू तो आप आकाश गंगाएं देखेंगे एक आकाश गंगा मिले तो आप दूसरी आकाश गंगाओं को देखेंगे आप ये या वो नहीं चाहते हैं आप विस्तार चाहते हैं अगर आप इससे होश पूरवक हो जेंगे तो आप योग बन जाएंगे योग यानी खुद को टेड़ा मिड़ा करना नहीं है योग यानी आप सृष्टी के साथ एक हो जाएंगे अगर आप ऐसा चेतंता में करते हैं तो ये मजबूर करने वाली इच्छा बन जाती है